हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी इस YouTube चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने मोईल से email ID को कैसे remove करेंगे दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम अपने मोईल में बहुत सारा email ID बना लेते हैं और उसका यूज भी नहीं करते हैं दोस्तों अगर आप चाहते हैं उस email ID को अपने मोईल से remove करना तो वो आप कैसे करेंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिल्कुली easily आप किसी भी email ID को आप अपने मोईल से कैसे remove कर सकते हैं और दोस्तों कई बार क्या होता है कि हमारा email ID किसी के मोईल में खुला होता है किसे हमारे contact में जितने भी लोग होते हैं और हमारे मोईल में जो भी photo होते हैं उसके मोईल में भी so होता है दूसरे भी device में so होता है और दोस्तों अगर आप चाहते हैं आप अपने email ID को किसी भी mobile से remove करना तो वो कैसे करेंगे दोस्तों बिल्कुली simple size tip है चलिए हम आपको बताते हैं और दोस्तों वीडियो में आगे पढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं mobile skin पर तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि हम आचुके हैं अपने mobile skin पर चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको अपने mobile से किसी भी Gmail ID को remove करना है तो दोस्तो जैसे ही आप अपना Gmail icon अपना open करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का interface दिखेगा तो यहाँ पर आपको हमारा बहुत सारा email ID दिख रहा होगा इसमें दोस्तो एक हमारा email ID है जो कि कोई काम का नहीं है हम चाहते हैं दोस्तो इस email ID को remove करना अपने mail से तो कैसे करेंगे चलिए हम आपको बताते हैं तो दोस्तो आपको यहाँ पर कोई भी option नहीं दिखेगा जैसे ही हमारा email ID है इसको remove करेंगे तो यहाँ पर दोस्तो कोई option आपको नहीं दिखेगा जैसे कि manage your Google account पर हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर कोई option नहीं मिलेगा यहाँ जैसे कि दोस्तों हम अगर security वाले option पर जाते हैं तो आपको यहाँ पर सबसे नीचे एक option दिख रहा होगा manage account on this device तो दोस्तों उस वाले option पर आपको क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको सारा email ID दिख जाएगा आपके mobile में जो भी email ID login होगा जो भी email ID login होगा यहाँ पर आपको सारा दिख जाएगा जैसे कि दोस्तों हमें पहला वाला email ID को remove करना है तो इस पर click करेंगे यहाँ पर click करते ही दोस्तों एक option नीचे आगया remove account का कि हम remove account पे click करेंगे तो यहां पे दोस्तो आप्सन आ गया remove account का option दोस्तो इस पे जैसे हम click करेंगे यह email ID हमारे mobile से भट चुका है अब यहां पे नहीं दिख रहा है अब दोस्तो यहां पे hem profile वाले पे click करेंगे तो देख सकते हैं दोस्तो वो email ID यहां से remove हो चुका है तो इस तरह दोस्तो जो है आप बिल्कुल ही आसानी से जो है आप किसी भी email id को आप अपने mobile से remove कर सकते हैं तो दोस्तो उमीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने के लिए मिला होगा और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe कर लें और साथ में bell icon को भी प्रेस कर लें ठीके दोस्तो मिलते हैं next वीडियो में new helpful वीडियो के साथ